Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
कामेसु मिच्छाचार वीरमणि सिक्खापदं
आज शुभ शनिवार है और शुभ शनिवार का मतलब है हमारा जुड़ने का दिन। और इस शुभ शनिवार के दिन हम लोग पूरे देश में जो पहले महाभारत था, महाभारत में जुड़ा करते थे। अशोक के महाभारत में, हमारे अपने महाभारत में और बुद्ध से भी पहले। ये जो शनिवार है या शनिवार है या कोई भी ऐसी चीज जो हमको ये कहा जाता है कि ये हमारे लिए अच्छी नहीं है, ये मनहूस है, ये बेकार है, इससे बहुत ज्यादा नुकसान होने वाला है, इससे बहुत ज्यादा परेशानी होने वाली है, ये कोई भी चीज जो हमारे लिए बताई जाती है वो चीज हर हालत में हमारे लिए अच्छी होती है। ऐसी बात हमें जो हमारे बाबा साहब Dr Ambedkar ने ग्रंथ लिखे और उसके अंदर बहुत सारी बातें बताई हैं, उन सारी बातों से अगर हम मैच करते हैं या देखते हैं तो ये पाते हैं कि जो चीज मनहूस या जो चीज खराब या जो चीज गाली में बदली गई है वो सब ग्लोरी थी, कभी चमक थी। और जो बाबा साहब का 16वां ग्रंथ है जिसको पाली की डिक्शनरी बोलते हैं, जिन्होंने वो पढ़ी है या जो और भी पाली की चीजें देखी हैं, पढ़ी हैं, समझी हैं, वो तो अब सब ये जान गए कि जो शब्द हमारे और हमारे बच्चों के लिए मनहूस और खराब बताए गए हैं वो हमारी असली इतिहास, वो हमारा असली गौरव और वो हमारी ग्लोरी है, वो हमारी चमक है। इसीलिए बाबा साहब अंबेडकर जब ये कहते हैं कि आपको पाली पढ़नी है तो पाली पढ़ने का उद्देश्य सिर्फ इसलिए उन्होंने बताया है कि पाली पढ़ने से आपको अपने सारे शब्द, अपने इतिहास, अपने पूर्वज, अपने बुजुर्ग और उन्होंने क्या किया और क्या नहीं किया, ये सारी बातें आपकी जानकारी में आ जाएंगी। इसीलिए पाली जैसी भाषा को Dr Ambedkar को प्रमोट करना पड़ा और भारत की सबसे पुरानी भाषा को लोगों ने नाम तक खत्म कर दिया, इसलिए क्योंकि उस भाषा में हम जीते हैं और उस भाषा को संस्कृत करके जो संस्कृत लोग हैं, जो मॉडिफाइड हैं, जो बदले हुए लोग हैं, जो उसके विरोधी लोग हैं, वो जीते हैं।
ये जो शनिवार का जो शब्द है, जो आज का दिन है, इसको अगर आप सोचेंगे जानेंगे तो सिर्फ शनिवार के नाम से ही चलता है। पर जब पाली पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि पूरी पाली के अंदर, पूरे बुद्ध के साहित्य के अंदर, और जो बुद्ध ने बोला और जो बुद्ध के 50,000 भिक्षुओं ने बोला और जो करोड़ों लोग जो उस समय होते थे उन्होंने जो बोला और जो वो बातचीत करते थे, उसमें शय शब्द ही नहीं है। ना शय शलजम वाला है, ना षटकोण वाला शय है, विषय वाला शय है। यानी दोनों शय, ये बड़े कमाल की बात है कि षटकोण वाला शय और शलजम वाले शय को बोलने का जो तरीका है वो एक ही है शय, और फिर भी हमको जबरदस्ती उसमें शय डाल डालकर हमारे शब्दों को सबको बदला गया, जबकि शय हमारा नहीं है और आधा रे भी हमारा नहीं है। अब आधा रे कितने शब्दों में इस्तेमाल होता है, अगर आप उसमें से आधा रे निकाल देंगे और पाली में देखेंगे कि कैसे बदला है तो आपको समझ में आ जाएगा कि चीजें कैसे कैसे हमारी आंखों के सामने चल रही हैं, पर हमारी मोहर हटा के वहां से अपनी मोहर लगा दी गई है हमारी। जो धर्म शब्द है वो धम्म से बना है, धम्म ही धर्म है, पर धम्म को धर्म आधा रे हटा के, जो पूरा आधा मैं और पूरा मैं उसको हटा के आधा रे लगा के उसका मतलब उल्टा कर दिया, और जो कम है उसका कर्म कर दिया, और जो वर्ण है उसका वर्ण कर दिया। ये सारी बातें आपको पुरानी चीजें, पाली जैसी चीजें, Dr Ambedkar की जितनी किताबें वो, या जो बुद्ध का साहित्य है वो चीख चीख कर बताती हैं, पर वहां तक आपको जाने नहीं दिया जाएगा, क्योंकि पाली भाषा को खत्म कर दिया और यूपीएससी में जो एग्जाम होता था वो बंद कर दिया गया। क्या बिगाड़ रही थी? जब इतनी सारी भाषाएं हैं तो भारत की सबसे प्राचीन भाषा आपका क्या बिगाड़ रही है? पर अगर आपके बच्चे पाली पढ़ेंगे और जानेंगे तो वो आपसे ये सवाल करेंगे कि ये जो शनिवार है ये तो है नहीं, तो हमारे यहाँ जो शब्द है वो तो सन्निपात है, तो सन्निपात या शनिवार को शनिवार क्यों किया गया? फिर आप उनसे कहोगे कि भाई अगर पाली में शनिवार नहीं है और शनिवार है तो इसका मतलब क्या है? तो आपके बच्चे आपको पाली पढ़ के बताएंगे कि सन्नी का मतलब होता है सन्निकट, यानी पास पास बैठना, क्योंकि सन्निकट तो हम बहुत कहते हैं, कहते हैं मेरे सन्निकट आ जा, यो सन्नी सिन्नो वर बोधि मुले, उससे हम लगातार पढ़ते हैं पाली में और हमें पता चल जाता है कि भगवान बुद्ध पीपल के पेड़ के नीचे उसके समीप बैठे हुए हैं। और वार का मतलब जब आप जानोगे तो आपको पता चलेगा कि ये तो मौका होता है, ये तो हमारा एक तरह से अधिकार होता है, ये हमें मौका मिला हुआ है। तो जब आप शनिवार का पूरा जानोगे तो आपको पता चलेगा कि पास पास बैठने का मौका है या पास पास बैठने का उत्सव है।
तो आपके बच्चे आपसे पूछेंगे कि ये पास पास बैठने का और पास पास उठने का कौन सा उत्सव होता है? पास पास बैठ के कोई उत्सव होते हैं? क्योंकि उत्सवों की जो परिभाषा है वो तो बदल दी है। जो उत्सव शब्द है उसको उत्सव बोलते हैं, उत्सव, और उत्सव को उत्सव कर दिया है। तो पास पास बैठने का उत्सव सबसे इंपॉर्टेंट है और हर हफ्ते आता है, हर सातवें दिन आता है। तो आपके बच्चे या तो आपको पाली पढ़ के बताएंगे, या आपको पाली पढ़नी पड़ेगी, या पुरानी भाषा पढ़नी पड़ेगी तो आप बताएंगे। तो आपको जान के हैरानी होगी कि आप जिस दिन साथ साथ बैठा करते थे, बहुल माने बहुत सारे, सन्नी माने निकट, और सन्निपात माने सन्नी की जो क्रिया है उसको करना, यानी बैठने की क्रिया करना। तो सब लोग बैठने की क्रिया करते हैं, तो वो साथ साथ बैठ के क्या करते होंगे, ये प्रश्न पूछेंगे आपके बच्चे या आप बताओगे उनको। तो आप जानोगे कि आज के समय भी जो हम साथ साथ बैठते हैं, क्यों बैठते हैं, क्यों हम सम्मेलन करते हैं, क्यों हम संगति करते हैं, क्यों हम मिलते हैं, क्या कारण है कि हम आपस में मिलते हैं। पर अभी तो कारण बदल गया है कि अभी हम दुख दर्द को दूर करने के लिए बैठते हैं, पर उस समय जो बैठा करते थे वो इसलिए बैठते थे कि दुख दर्द आए ही ना। यानी जो साथ साथ बैठते हैं उनको दुख दर्द आए ही ना, वो पहले ही उसकी तैयारी कर लेते थे। ये अंतर है अब में और जब में। और सभी लोग साथ साथ बैठते हैं, चाहे वो चोरों का गिरोह है वो भी साथ साथ बैठता है, वो भी सन्निपात करता है और साथ साथ बैठ के अपने गैंग का, अपना चोरी करने का प्लान बनाता है। पर वो दुष्कर्म है, दुष्कर्म है, इसलिए उसका परिणाम भी दुखद होता है। वो हमारे लोग नहीं करते क्योंकि चोरी करना पंचशील के अंदर मना है। तो फिर आपके बच्चे आपसे पूछेंगे कि ये जो सन्निपात बाहुल है ये अभी क्यों नहीं होता, तो क्या जवाब दोगे? क्योंकि सन्निपात बाहुल तो अभी भी होता है, पर सन्निपात बाहुल का मतलब बदल गया, उसका उद्देश्य बदल गया। जो हमारे गांव में ग्राम पंचायत हैं और जो हमारे आयत माने होता है दरवाजा खिड़की और पंच माने पांच, यानी पांच लोगों का दरवाजा खिड़की, या जो पांच लोग हम चुनते हैं, या पंच परमेश्वर चुनते हैं, या जो हम पूरे के पूरे सारे लोग समूह के अंदर बैठते हैं, या गण परिषद बैठते हैं, या परिषद बैठती है, या जो जितने भी लोग हैं सम्मेलन के रूप में वहां आते हैं, बैठते हैं, इकट्ठे होते हैं। तो ये जितने भी लोग आते जाते हैं ये वही सन्निपात बाहुल है, पर शनिवार को नहीं बैठते, क्योंकि शनिवार का तो प्रथा खत्म कर दी। प्रथा का मतलब है पथा, पथा का मतलब है पथ पर जो चलता है, यानी जो पथ पर चलता है उसे पथा बना है, और पथा को बाद में प्रथा बोल दिया, यानी पथ पे चलने का जो चलन था वो तो बदल दिया और वो हमारा सारा तहस नहस हो गया। तो हम शनिवार को क्या करते थे और क्या बैठते थे और क्यों बैठते थे, ये सारा गायब है।
हमारे लिखित डॉक्यूमेंट में से खत्म कर दिया, हमारे शब्द को बदल दिया। किसी के शब्द को अगर बदल देते हैं तो उसका पूरा इतिहास बदल जाता है, और नए शब्द को लेके जो आप कहोगे फिर वो इतिहास नया बन जाता है। पुराने शब्द को 2-3 पीढ़ी के बाद में लोग भूल जाते हैं। इसलिए किसी को याद नहीं कि शय शब्द हमारा नहीं है, और किसी को याद नहीं कि सन्निपात बाहुल और शनिवार हमारा है। इस दिन हमारे लोग वो काम करते थे जिससे कि दुख और मुसीबत आए ही ना, और वो हर चीज का इंतजाम पहले करते थे। इस इंतजाम से डरकर जो उनके शत्रु लोग थे उन्होंने ये भ्रम फैलाना शुरू किया, शनिवार को घर से बाहर मत निकलो क्योंकि मनुष्य दिन है, शनिवार को हथियार मत रखो, लोहा मत रखो क्योंकि मनुष्य दिन है। ये बात तो सच है कि शनिवार का दिन मनुष्य दिन है और शनिवार का दिन लोहा लेके नहीं चलना चाहिए, पर किसको किसको मनुष्य है ये बात नहीं बताई। भाई जो इकट्ठे हो रहे हैं और जो हथियार लेके आ रहे हैं उनके लिए क्यों, उनके लिए किस बात के लिए मनुष्य है ये किसी ने नहीं बताया। पर जिनके खिलाफ वो लोग इकट्ठे होते थे और जिनके खिलाफ वो हथियार रखते थे उनके लिए मनुष्य था। तो वो ये कहते थे भाई शनिवार का दिन हमारे लिए बड़ा मनहूस है, तुम हथियार मत रखो, हम मारे जाते हैं, शनिवार के दिन हथियार मत रखो। ये बात वो अपने लिए कहते थे और हमारे लोगों ने ये समझ लिया कि वो हमको कह रहे हैं कि सन्निपात का जो शनिवार का दिन है वो बड़ा मनहूस है, हमारे लिए तो वो सबसे ज्यादा फलदायी था, सबसे ज्यादा बढ़िया था, और हमको सारे काम शनिवार में ही करनी चाहिए क्योंकि शनिवार को इकट्ठे होने का दिन है। इसलिए यहाँ शनिवार को हम सारे लोग इकट्ठे होते हैं और जो कभी ना जुटता हो वो भी शनिवार को आगे जुड़ता है और उसको जुड़ना चाहिए। पर इससे बात नहीं बनने वाली है, क्योंकि यहाँ तो आप सिर्फ ये जान रहे हो कि सन्निपात बाहुल हमारा है। दरअसल आपको हर हालत में अपने यहाँ जहां जहां आपके गांव हैं, जहां जहां शहर हैं, वहां ये बात बतानी पड़ेगी कि सन्निपात जो शनिवार का दिन है, सन्निपात बाहुल है, वो मनुष्य तो है पर दूसरों के लिए है, हमारे लिए तो बड़ा शुभ है। वो हथियार रखना मनुष्य तो है पर उनके लिए है जिनके पास हथियार नहीं है या जो हमें परेशान करते हैं। हमारे लिए तो बड़ा शुभ दिन है, बहुत सुरक्षा वाला दिन है, इसलिए मनुष्य तो है पर हमारे लिए नहीं है, दुश्मन के लिए मनुष्य है। इसलिए इस दिन हमको इकट्ठा होना चाहिए। 7 दिन में एक दिन हम यहाँ इकट्ठे होते हैं, वो एनर्जी पूरी सातों दिन काम करती है। 7 दिन में एक दिन इकट्ठे होने से हमें ये पता चलता है कि हमारे बहन भाई हम सब साथ इकट्ठे हैं, इसलिए कोई परेशानी कोई दिक्कत आएगी तो हमें कोई समस्या आने वाली है नहीं। और समस्या कभी आ भी नहीं सकती, क्योंकि जो लोग इकट्ठे रहते हैं, जो लोग संघ में रहते हैं, समस्याएं उनसे आती हैं, उनको कोई समस्या नहीं आती है, क्योंकि इकट्ठे होने वाले जो लोग हैं वो ताकत होते हैं और जो अलग अलग रहते हैं वो कमजोर होते हैं। ताकतवर लोगों को कभी समस्या नहीं होती, ताकतवर लोगों से औरों को समस्या होती है। जैसे अमेरिका के लोग हैं जिनके पास में बहुत बड़े बड़े संसाधन हैं, जो इकट्ठे हैं, जो अपने देश देश के लिए काम करते हैं और जो मजबूत हैं, उनसे दूसरे कमजोर देशों के लिए परेशानी हो सकती है। अमेरिका को क्या परेशानी होगी? इसलिए हमको सन्निपात बाहुल का प्रचार करना चाहिए, प्रसार करना चाहिए। और खाली शनिवार को शनिवार का प्रचार नहीं करना चाहिए। शनिवार को तो शनिवार में इकट्ठे होना चाहिए, पर बाकी 6 दिन हमको इसका प्रचार करना चाहिए कि ये मनुष्य तो है पर दूसरों के लिए है, हमारे लिए तो ये शुभ है। तो अपने शुभ दिन को खूब जोर शोर से मनाना चाहिए हफ्ते में, क्योंकि इसी दिन से सीख कर बाद में जो ईसाई लोग हैं उन्होंने संडे को इकट्ठा होना सीखा, और इसी से सीखा बाद में जो मुस्लिम लोग हैं उन्होंने शुक्रवार को इकट्ठा होना सीखा। पर सबसे पहले हम इकट्ठा होते थे और वो दिन शनिवार का दिन था। इसलिए हम सबको लगातार लगातार इकट्ठे होना चाहिए। अब यहाँ जो आज का टॉपिक है वो टॉपिक है, आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने facebook पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि।
Buddhaं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
संघं शरणं गच्छामि।
संघं शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi।
Dutiyampi Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi।
Dutiyampi Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi।
Dutiyampi Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi।
Dutiyampi Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi।
Dutiyampi Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi।
Tatiyampi Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi।
Tatiyampi Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi।
Tatiyampi Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi।
Tatiyampi Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi।
Tatiyampi Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi।
Tatiyampi Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi।
Sadhu, sadhu, sadhu.